नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job professional पर। दोस्तों, इस वीडियो सेशन में हम बात करते हैं कुछ ऐसी महत्वपूर्ण खबरों की जो विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित की जाती हैं और हमारे स्टूडेंट लाइफ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहती हैं। तो चलिए जानते हैं आज की कुछ ऐसी ही महत्वपूर्ण खबरें। तो दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर पहली खबर निकल कर आ रही है, उत्तर कुंजी के लिए इंतजार। दोस्तों, यहाँ पर यह खबर निकल कर आ रही है उत्तर प्रदेश हायर एजुकेशन यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती से संबंधित, जो 12 को हुई परीक्षा की उत्तर कुंजी का निर्णय जांच के बाद, यानी कि जो 12 तारीख को परीक्षा हुई है जिस पे सवाल उठाए जा रहे हैं कि यहाँ पर ये पेपर लीक हुआ है, ऐसी चीज़ें बताई जा रही हैं स्टूडेंट्स के द्वारा और इसके लिए स्टूडेंट्स के द्वारा धरना भी किया जा रहा है। तो उस उत्तर कुंजी, उस जो है पेपर की परीक्षा की जो उत्तर कुंजी जाँच के जा, निर्णय के बाद यहाँ पर जारी करने की बात की जा रही है। ठीक है, तो देख लेते हैं यहाँ पर खबर है कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के अभ्यर्थियों को उत्तर कुंजी के लिए कुछ दिन तक इंतजार करना होगा। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग को तीस विषयों की उत्तर कुंजी जारी करनी है। ऐसे में उत्तर कुंजी तैयारी करने में वक्त लगेगा। इसके साथ ही 12 जनवरी को हुई परीक्षा की जांच के लिए जांच अधिकारी का नाम तय करने का जिम्मा आयोग को, आयोग के अध्यक्ष को छोड़ दिया गया है। जांच की रिपोर्ट आने के बाद ही 12 जनवरी को हुई परीक्षा की उत्तर कुंजी पर निर्णय लिया जाएगा। आयोग ने विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत पैंतीस विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 1150 पदों पर भर्ती के लिए तीन चरण 15 दिसंबर, 5 जनवरी और 12 जनवरी को लिखित परीक्षा आयोजित की थी। इसके अलावा ठीक है, 15 दिसंबर को विज्ञापन संख्या 46 के तहत एक विषय वाणिज्य की परीक्षा भी हुई थी। ठीक है, तो ये यहाँ पर इसी के बारे में खबर निकल कर आ रही है कि जो 12 जनवरी को यहाँ पर एग्जाम हुआ है उसमें लोगों के द्वारा आपत्तियाँ जताई जा रही हैं, तो उसका जाँच होने के बाद निर्णय लिया जाएगा और फिर उसके बाद उत्तर कुंजी जारी की जाएगी। तो ये थी अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है, परीक्षा निरस्त कराने को निकाला मार्च। दोस्तों, अभी भी यहाँ पर जो उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा है, इससे संबंधित परीक्षा को निरस्त कराने का एक आंदोलन अभी भी चल रहे हैं। अभी भी लोग धरना यहाँ पर कर रहे हैं और कंटिन्यू इस धरने को जारी रखा है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कि उनहत्तर हज़ार से अध्यापक भर्ती जो परीक्षा है, उनहत्तर हज़ार अध्यापक भर्ती परीक्षा का पर्चा आउट होने के विरोध में परीक्षार्थियों की ओर से चल रहा आंदोलन ग्यारहवें दिन भी जारी रहा, यानी कि ग्यारहवें दिन भी आज जारी रहा। प्राथमिक शिक्षक भर्ती न्याय मोर्चा के नेतृत्व में नाराज छात्रों ने परीक्षा नियामक से आज़ाद पार्क तक जुलूस निकाला। ठीक है, आंदोलन का नेतृत्व आयसा की सुनील मौर्य ने किया। छात्रों ने कहा कि परीक्षा निरस्त होने तक आंदोलन जारी रहेगा। अगली खबर यहाँ पर है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती पुनर्मूल्यांकन से संबंधित। तो यहाँ पर भी यहाँ पर छात्रों के द्वारा धरना किया जा रहा है। अध्यापक भर्ती परीक्षा की कॉपियों के पुनर्मूल्यांकन का रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर बृहस्पतिवार को परीक्षार्थियों का आंदोलन जारी रहा। अगस्त में घोषित भर्ती परीक्षा के रिजल्ट को लेकर शुरू से ही परीक्षार्थियों का आंदोलन जारी है। सचिव परीक्षा नियामक अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि पुनर्मूल्यांकन की कॉपी जैसे मिलेगी तत्काल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, और अगली यहाँ पर दोस्तों खबर निकल कर आ रही है, चुनावी मौसम मौसम में युवाओं को की नौकरी पक्की। तो देख लेते हैं इसमें यहाँ पर क्या बताया गया है इस खबर में। कुछ महीनों बाद प्रस्तावित लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश में युवाओं को नौकरियों की सौगात मिलने जा रही है। प्राथमिक से उच्च शिक्षा में वर्षों से लंबित परीक्षाओं की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। वर्ष 2016 में टीजीटी पीजी की लंबित परीक्षा के लिए दो वर्ष बाद एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। उच्च शिक्षा में विभिन्न विषयों की परीक्षा हो चुकी है, जबकि प्राइमरी शिक्षकों की नियुक्ति के लिए भर्ती परीक्षा का रिजल्ट अगले हफ्ते ही जारी हो जा रहा है। करीब दो साल से बंद पड़ी पीजीटी टीजीटी 2016 की भर्ती परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। ये दोनों परीक्षाएं मार्च में होनी है। टीजीटी पीजी 2016 में बारह हज़ार छात्रों को इंटर कॉलेजों में शिक्षक बनने का मौका मिलेगा। राजकीय इंटर कॉलेजों में एलटी ग्रेड के अट्ठानवे सौ पदों पर रिजल्ट अगले हफ्ते यहाँ पर जारी होने की उम्मीद है। एलटी ग्रेड की परीक्षा बीते वर्ष जुलाई में हुई थी और तब से रिजल्ट अटका है। रिजल्ट के लिए छात्र महीनों से आंदोलन भी कर रहे हैं। प्राइमरी स्कूलों में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की नियुक्तियां प्रक्रिया वर्तमान में जारी है। शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण छात्रों की शिक्षक भर्ती परीक्षा भी हो चुकी है। अगले हफ्ते रिजल्ट जारी होने होते ही स्कूलों में नियुक्ति के आवेदन शुरू हो जाएंगे और फरवरी से यहाँ पर फरवरी में सफल स्टूडेंट को स्कूलों में नौकरी मिल जाएगी। डिग्री कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति को परीक्षा हो रही है, यानी जून तक प्रवेश अट्ठानवे हज़ार से अधिक युवाओं को स्कूल और कॉलेजों में नौकरी यहाँ पर मिल जाएगी। ये सारी यहाँ पर बातें देखिए की गई हैं। और देखिए बताया गया है कि प्राचार्यों की भर्ती यहाँ पर जल्द होगी। प्रदेश भर में डिग्री और इंटर कॉलेज प्राचार्य प्रिंसिपल के पदों पर भी जल्द भर्ती यहाँ पर शुरू होने की बात की जा रही है। ठीक है, केबी में भी मिलेगा युवाओं को मौका, यानी केंद्रीय विद्यालयों में भी दस हज़ार से अधिक रिक्त पदों पर अगले कुछ महीनों में नियुक्तियां प्रक्रिया पूरी होने की उम्मीद है। तो ये यहाँ पर कुछ आज की महत्वपूर्ण खबरें थी। और दोस्तों आप इस वीडियो को ज़रूर देखा करें। यहाँ पर मैं डेली ऐसी खबरें प्रोवाइड करता हूँ जो विभिन्न समाचार पत्रों में रहती हैं और हमारे स्टूडेंट लाइफ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहती हैं। तो दोस्तों मिलते हैं इसी सीरीज़ के नए वीडियो के साथ। अब तक के लिए thanks for watching.